सब्सक्राइब कीजिए Technical Support Channel को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं गणेश और आप देख रहे हैं Technical Support Channel. हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, Reliance JIO की तरफ से जियो यूजर्स के लिए एक बुरी खबर निकल कर आ रही है, जहां जियो अपने कस्टमर के लिए नए नए प्लान लॉन्च कर रही है, वही जियो के प्राइम मेंबर्स के लिए एक बुरी खबर भी है। 31 मार्च के बाद जियो की फ्री सर्विसेज बंद होने जा रही है। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि 31 मार्च 2018 को जियो की प्राइम मेंबरशिप खत्म हो रही है। आपको याद दिला दें कि 21 फरवरी 2017 को मुकेश अंबानी ने jio prime membership लॉन्च की थी, जिसे लेने की अंतिम तारीख 31 मार्च थी। हालांकि कंपनी ने बाद में इसे बढ़ाकर 15 अप्रैल 2017 कर दी थी। प्राइम मेंबरशिप की वैलिडिटी एक साल की थी। अगर आपने 14 अप्रैल 2017 को भी ये मेंबरशिप ली है तो भी आपकी मेंबरशिप 31 मार्च 2018 को ही खत्म हो जाएगी। यह प्राइम मेंबरशिप खत्म होने पर आप जियो के फ्री ऐप्स का यूज नहीं कर पाएंगे। Jio Prime Membership के साथ जियो ऐप्स जैसे Jio TV, Jio music, Jio cinema जैसी दस हजार रुपए की ऐप्स फ्री मिली थी। इसके लिए यूजर्स ने 99 रुपए देकर ये प्राइम मेंबरशिप ली थी। मेंबरशिप के अलावा उन्हें अलग से जियो का बेस्ट प्लान लेना पड़ा था। हालांकि अभी तक कंपनी की ओर से मेंबरशिप खत्म होने के बाद यूजर्स को क्या करना है इसकी जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन हो सकता है यूजर्स को इस मेंबरशिप को चालू रखने के लिए फिर से नया प्लान लेना होगा और कंपनी jio Prime Membership का अमाउंट भी बढ़ा सकती है। Reliance JIO ने जब प्राइम मेंबरशिप का अनाउंस किया था तभी बताया गया था कि ये मेंबरशिप एक साल के लिए है। Jio Prime Membership की शर्त थी कि ये 31 मार्च 2018 को खत्म हो जाएगी। अब इसके लिए यूजर्स ने कभी भी मेंबरशिप ली हो, लेकिन वह 31 मार्च को ही खत्म होगी। बाद में मेंबरशिप लेने वाले कस्टमर को एक्सटेंशन का फायदा नहीं मिलेगा। शायद कंपनी इस मेंबरशिप को 31 मार्च के बाद भी बढ़ा सकती है, लेकिन इसके लिए मुकेश अंबानी का अभी तक कोई बयान नहीं आया है। साथ ही इसकी कीमत को लेकर भी थोड़ा कंफ्यूजन है कि यह बढ़ सकती है या नहीं। अगर इसकी कीमत बढ़ती है तो जियो यूजर्स को नए ऑफर के लिए तैयार रहना होगा और प्राइम मेंबरशिप को एक्सटेंड करने के लिए थोड़े ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ सकते हैं। तो दोस्तों, जियो यूजर्स के लिए यह थी आज की खास खबर। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें। टेक्नोलॉजी से रिलेटेड आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो हमें कमेंट में लिखे। आपके हर कमेंट का रिप्लाई हम जरूर देंगे। जानकारी अच्छी लगी तो अपने दोस्तों से शेयर करें और ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी और लेटेस्ट टेक न्यूज हर रोज पाने के लिए हमारे Technical Support Channel को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, उस पर क्लिक करें और बाजू में जो घंटी का आइकॉन दिख रहा है उस पर भी क्लिक करें। Thanks for watching. जय हिंद।